देश में बढ़ रही महंगाई को लेकर देश की जनता काफी परेशान है। महंगाई की रोकथाम करने के लिए शहर के कमाल चौक में रिपब्लिकन आघाड़ी लोकशाही मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए आंदोलन किया। इस मौके पर कॉमरेड अरुण लाटकर इन्होंने मोदी सरकार को आड़े हाथों लिया। आइए देखते हैं। देश में महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, जिसका खामियाजा देश की जनता को भुगतना पड़ रहा है। पेट्रोल, डीजल, अनाज, रसोई गैस, खाने का तेल, सब्जी इस कदर महंगी हुई है जिससे गृहिणी का बजट बिगड़ रहा है। केंद्र सरकार जल्द से जल्द महंगाई कम करे, इस बात को लेकर आज शहर के कमाल चौक पर महंगाई के विरोध में रिपब्लिकन आघाड़ी लोकशाही मोर्चा ने जमकर आंदोलन किया। इस मौके पर कार्यकर्ताओं ने मोदी सरकार के खिलाफ जमकर घोषणाबाजी की। इस मौके पर कॉमरेड अरुण लाटकर इन्होंने मोदी सरकार के कामकाजों पर नाराजगी व्यक्त करते हुए केंद्र सरकार की महंगाई जैसी नीतियों को आड़े हाथों लिया। हर राजनेता भारत को महागुरु बनाना चाहता है, आत्मनिर्भर बनाना चाहता है, लेकिन नेताजियों ने ये भी याद रखना चाहिए कि लोग महंगाई से काफी चिंतित है, घर का बजट बिगड़ चुका है, जिसका असर बेरोजगारी, शिक्षण, भुखमरी की ओर झुक रहा है। महंगाई को कम करना बेहद जरूरी है। भले ही पंद्रह लाख हर एक के खाते में जब आएंगे तब आएंगे, लेकिन महंगाई पर काबू पाना ये सरकार का काम है, ना कि जनता का, क्योंकि देश की जनता इस देश का सच्चा मालिक है। कमाल चौक से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहोड़ के साथ संजय मीरे, BCN news nagpur.